दोस्तों अगर आप भी किसी भी अकाउंट का pfms का पैसा चेक करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपको ध्यान से देखना चाहिए। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि pfms के थ्रू बहुत सारे पब्लिक योजनाओं में लोगों को फंड दिया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, और इसका फुल फॉर्म है दोस्तों पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम। मतलब कि दोस्तों जो भी गवर्नमेंट की तरफ से अनुदान राशि होती है वो पब्लिक को प्रोवाइड की जाती है। जैसे कि कुछ मैं आपको एग्जांपल बता देता हूँ, वृद्धा पेंशन हुआ, विधवा पेंशन हुआ, किसान सम्मान निधि हुआ, और दोस्तों आपका स्कॉलरशिप जो बच्चों का आता है वो भी इसी फंड के थ्रू दिया जाता है। मिड डे मील का पैसा होता है, मनरेगा का पैसा होता है, वो सारे फंड दोस्तों इसी के थ्रू जो है पब्लिक को प्रोवाइड किए जाते हैं। तो उसका डिटेल्स दोस्तों आपको चेक करना है तो ये वीडियो आपको ध्यान से देखना है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है देव साहनी और आपका स्वागत है dev sahani tech channel पर। वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो यार लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आया तो सब्सक्राइब कर कर घंटा दबाकर ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों pfms का पैसा मैं आपको अपने फ़ोन से ही चेक करने का तरीका बताऊंगा। आपको साइड में स्क्रीन दिख जाएगी, आप स्टेप को फॉलो करके किसी भी अकाउंट का pfms का फंड चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले गूगल में आपको टाइप करना है pfms। Type करके आपको सर्च करना है तो जो सबसे पहली लिंक आएगी दोस्तों वही ऑफिशियल वेबसाइट की है, आप यहां पर देख सकते हैं। और इसकी लिंक दोस्तों मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा ताकि आप विदाउट सर्च किए क्लिक करके डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकें। तो दोस्तों मैं यहां पर क्लिक करता हूं सबसे पहली लिंक पर, तो आप देख सकते हैं सर्वर अनअवेलेबल बता रहा है। बहुत सारे लोड होने की वजह से दोस्तों इस पर हमेशा जो है आपको सर्वर अनअवेलेबल बता सकता है, लेकिन आपको यहाँ पर घबराना नहीं है, बस आपको इसको रिफ्रेश कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरे फ़ोन पर पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम की पूरी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस है और यहाँ पर जो भी योजनाओं का फंड जो है यहाँ पर रिलीज किया जाता है उन सभी का फोटो भी आपको यहाँ पर दिख जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगर चेक करना है कि आपका जो अकाउंट है, जिसका भी अकाउंट आप चेक करना चाहते हैं कि उनके अकाउंट में जो pfms का पैसा भेजा जा रहा है वो रिलीज हुआ है कि नहीं, या भेजा गया तो कहाँ पर फंसा हुआ है, या कब आपको मिलने वाला है, तो उसको चेक करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको एक नीचे ऑप्शन मिल जाएगा नो your payments का, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों नो your payments के ऊपर आप क्लिक करेंगे, आपकी स्क्रीन पर पेमेंट बाय अकाउंट नंबर इस तरह का एक पेज आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो सबसे पहला आपको बॉक्स मिलेगा वहां पर आपको अपना बैंक का नेम डालना है। आपको दोस्तों उसी बैंक का नेम डालना है जिस बैंक का अकाउंट नंबर आपने pfms योजनाओं के लिए दिया है, मतलब कि जहां पर आपका pfms का पैसा आता है उसी बैंक का नेम आपको डालना है। तो चलिए हम यहाँ पर अपने बैंक का नेम डाल देते हैं। आप जिस तरह से टाइप करेंगे दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे बैंक के नेम आ जाएंगे, आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना जो भी आपका बैंक होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे एक और बॉक्स मिलेगा इंटर अकाउंट नंबर, जो भी बैंक का आपका अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पर डाल देना है। तो आपका जो भी अकाउंट नंबर है वो यहाँ पर डाल देना है। चलिए मैं यहाँ पर डाल देता हूँ।
अकाउंट नंबर डालने के बाद दोस्तों उसके नीचे आपको फिर से enter confirm account number, same account number आपको फिर से नीचे वाले बॉक्स में डालना है। तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि सेम जो आपका अकाउंट नंबर है वही आपको नीचे वाले बॉक्स में भी डाल देना है। अब दोस्तों उसके नीचे आपको एक जो है कोड का बॉक्स नजर आएगा, जहां पर आप देख सकते हैं कैप्चा कोड इसे बोला जाता है, अल्फा न्यूमेरिक जो है मिक्स होता है ये। तो जिस तरह से ये कोड है उसी तरीके से आपको नीचे वर्ड वेरिफिकेशन वाले बॉक्स में डालना है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर कैप्चा कोड डाल दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर ये कोड डालने के बाद आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा send OTP on register mobile number. अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा PFMS के अकाउंट में उस पर OTP भेजा जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों सेंड OTP पर क्लिक करने के बाद आपको वो नंबर शो किया जाएगा जो नंबर आपके PFMS योजनाओं में रजिस्टर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं वो मोबाइल नंबर यहाँ पर शो कर रहा है और यहाँ पर OTP आपको भेजा जाएगा। तो OTP मेरे मोबाइल नंबर पर आ चुका है 511817। तो ये OTP code हम यहाँ पर डाल देंगे। OTP code डालने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेरीफाई OTP के ऊपर क्लिक करना है। तो आपका जो भी दोस्तों अकाउंट नंबर यहाँ पर डाले रहेंगे उसका पूरा PFMS fund का डिटेल्स आपके स्क्रीन पर शो हो जाएगा। अब ये अकाउंट नंबर दोस्तों PFMS की तरफ से जो जो भी सुविधाओं का या योजनाओं का फंड ट्रांसफर किया जा रहा है वो सारी लिस्ट आपको यहाँ पर दिख जाएगी। जैसे कि अगर ये वृद्धा पेंशन पा रहे होंगे तो वृद्धा पेंशन यहाँ पर दिख जाएगा, किसान सम्मान निधि का अगर पैसा आ रहा होगा तो किसान सम्मान निधि का भी यहाँ पर आपको दिख जाएगा। और दोस्तों यदि जो है मनरेगा का इनका जो है जॉब कार्ड है वहाँ पर अगर ये वर्क करते हैं तो उसका भी फंड आपको यहाँ पर दिख जाएगा। ठीक है, तो ये सारी डिटेल्स आप यहाँ पर देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पर बैंक नेम और यहाँ पर जो भी अकाउंट नंबर होगा वो शो होगा और ये जो है आप पेज इस तरह से करके इसको देख सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पर इस पेज को डाउनलोड करने का भी ऑप्शन मिलेगा ताकि आप इसको सेव करके रख सकें और इसको कहीं पर भी अगर आपको ज़रूरत है तो वहाँ पर भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर डाउनलोड बटन पर क्लिक करेंगे। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ये डाउनलोड होने के लिए रेडी हो जाएगा। डाउनलोड पे हम क्लिक कर देंगे और इसको जो है डाउनलोड होने के बाद हम जो है इस तरह से ओपन कर सकते हैं PDF में। ठीक है, आप देख सकते हैं ये पूरा डिटेल्स यहाँ पर आ चुका है। तो दोस्तों इस तरीके से आप किसी के भी अकाउंट का या अपने घर का या किसी भी सदस्य के अकाउंट का PFMS fund की डिटेल्स को आसानी से चेक कर सकते हैं, उसका PDF file download कर सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। लाइक कर दीजिए यार, क्योंकि आप ही लोगों के लिए मेहनत करते हैं, जो भी आप लोग की प्रॉब्लम होती है उसके ऊपर वीडियो लाते हैं। और अगर आपने dev sahani tech channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो देव सहानी को अपना प्यार और सपोर्ट दीजिए। जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटा दबाइए, ऑल का ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, अपना ख्याल रखिएगा। Take care and good bye.